रेंडम शुगर जो है वो खाने के दो गंटे के बाद से लेकर आट गंटे से पहले खाने के दो गंटे के बाद से लेकर आग गंटे से पहले पहले अगर आप जो शुगर चेक करेंगे यानि कि शुगर आपको हो सकती है, लेकिन अगर आपने यहां कंट्रोल कर लिया तो आप पीछे भी जा सकते हैं आपको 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 अबस्यों अपीटर नीजिया है, जब भात करते हैं हम लोग कि दैबिटी सेली केर, आपको एझूकेशन, daycare and prevention services cổvuaid कर रहा है कोशिश कर रहा है कि शोबर के मुरीज अपने आपको आने वाले की पेचीतियों से बचा सकें कोशिफ करता है उन Лगों को के हाई-rest-candidates व अपने आपको डाइबिटीज से बचा सकें तो हमारी हर मुमकिन कोशिश होती है कि Rachri डाइबेटीस के पेशेंट्स को सही तरीके से एडूकेट करें एक बड़ा ही कॉमनिस्ट कुइस्टन मुझे आप लोगों की तरफ से सुनने को भी मिलता है और बाज वकात हम से क्लिनक पर भी लोग अकसर एक ही सवाल कुछते हैं कि मैडम शुगर होनी कितनी चाहिए तो क्य क्या है कि एक बाहए क्या थे सिढूल इंशले की है कि ये अप्य आप कई और खिर बड़ जानुग है क्या चुगर का इयुकर अप्रशा अपि कराते हैं कि अपको चुगर के अनुगर का भी और अलागास ह। कि आप उतो का उर्ली स्चेश पर चाहिए और जासे ये सब क्य एचे करेंगे एज रिलेटेट सुगर लेवलों लेड़ों विए इस फिरुछी अड़ लेवलों के नियाबेघ। पिरुछी पिरुछी अवेजियर को तो ऑफ दुग तो यह जानती हूं कि आप सब लोगों की ज़ेंगे सबस्दों चाहलें कि अपके माध्य जानती हैं तो अगर आपने हमें अभी टुमिन किया है तो आप हमारे यूटीब चैनल को जूर एक्स्टोर करें वहां मौजूद है डाइबिटीस से मुतालिक हर एक सवाल के मुकमल जावबाद की मुकमल कफसीन उसको जरूर देखिये और हमें अपने कमें नहीं करें बात करेंगे एक हल्दी इंसान की जो कि इसवक्षण नॉन डाइबिटीस की रेंज में नहीं है नॉर्मली एक हेल्दी इंसान की शुगर कितनी होनी चाहिए कितनी होनी चाहिए तो उसके लिए जरूरी है कि हम कब चेक टेरें तो हमें पता चले तो देखे सबसे पहले यह आगए कि शुगर जो है वो दो टाइम पे चेक की जाती है एक फास्टिंग होती है और एक रेंडम होती है फास्टिंग शुगर यानि कि निहार मू की शुगर जो है वो आपने आट से दस गंटे की फास्टिंग के बाद यान्ट से 10 गंटे अगर आप में रात को खाना खा लिया और आपके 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 10 गंटे फास्टिंग को गए है तो आपकी सुबा नाश्ते से पहले की शुगर निहार मूगी शुगर कहलाएगी खुदारा इस से पहले अपनी शुगर चेक करके उसको फास्टिंग शुगर का नाम मत दिया करें अक्सर लोग रात के बारा बज़े तक आते हैं और पर सुबा फजर में चेक करते हैं जिसकी वज़ा से वो चेक वो प्रपर फास्टिंग शुगर नहीं होती है तो अगर आपको खाएवे आँट से 10 गंटे हो चुके हैं जिसमें आप सिप्स ओफ वाटर अलाओ हैं तो आपकी ये फास्टिंग शुगर कहलाती है रेंडम शुगर जो है वो खाने के 2 गंटे के बाद से लेकर 8 गंटे से पहले पहले अगर आप जो शुगर चुक करेंगे वो रेंडम शुगर होती है जिसके लिए हम आईडीली कहते हैं कि आप खाने के 2 गंटे के बाद एक्जेक्ली चुक कर लिया का है ये तो हैं दो अकात याद अपना बड़ा जरूरी है अब बात कर रहे थे हमके एक हेल्बी इंसान की शुगर कितनी होनी चाहिए फास्टिंग ब्लड शुगर आपकी 100 से कम होनी चाहिए रेंडम ब्लड शुगर 140 से नीचे होनी चाहिए और एक तीसरा टेस्ट हम कराते हैं एच बी एवन सी का जो के तीन महीने की शुगर को बताता है वो 5.7 से नीचे है तो आप एक हल्दी केंडिडेट है एक मैं नॉन डाइबिटिक की बात कर रही हूँ आप अपने आपके फिलाल डाइबिटीज के लिए मैं उसकी बात नहीं कर रही है बिल्कुल आप एक नॉनल है और आपकी इतनी शुगर होने चाहिए फास्टिंग 100 से कम, रेंडम 140 से कम और आपकी जो है वो HbA1C 5.7 से नीचे होने चाहिए अगर आपकी निहार मूँ की शुगर जो है वो 100 से 125 के बीच में है 100 से 125 के बीच में है यह category कहलाती है pre diabetes कि अगर आपकी random sugar यानि कि खाने के 2 गंटी के बाद की शुगर 140 से 199 के बीच में है वो शुगर कहलाती है कि आप was pre diabetes या borderline के दहाने पे खड़े बेखे है यानि कि शुगर आपको हो सकती है लेकिन अगर आपने यहां कंट्रोल कर लिया तो आप पीछे भी जा सकते हैं This is called pre-diabetes, pre-diabetes पर हमने बहुत detail में वीडियो बनाई है अभी बात कर रहें कि नॉर्मल शुगर लवल कितना होना चाहिए और किस पे हम pre-diabetes और diabetes डियाग्नोस करें यह pre-diabetes HVA1C आपका 5.7 से 6.4 के करीब है बीच में आजाता है तो आपकी शुगर pre-diabetes कहलाती है अगर आपकी fasting sugar 200 से उपर चली जाए अगर आपकी fasting sugar 125 से उपर चली जाए और HVA1C आपका 6.5 से उपर चला जाए तो यह कहलाती है कि यह category diabetes की है Diagnosis of the diabetes सर्फ एक value पर नहीं होती है हमेशा दो values ली जाती है दो value के बाद उसको clinically correlate किया जाता है HVA1C करवाया जाता है तब पता चलता है इस वक्त टॉपिक है कि blood sugar कितना कब कितना होना चाहिए तो हम क्या label कर रहे हैं आपको पता चल गया normal healthy इंसान का क्या होना चाहिए pre-diabetes क्या है अब बात करते हैं कि क्या age related कोई difference होता है या नहीं इसर्फ हमें जो है वह बच्चों में diabetes के बारे हम पूछा जा रहा होता है कि बच्चों में sugar levels कितनी होनी चाहिए तो देखें बच्चों में और बड़ों में criteria सेम ही है normal blood sugar भी बच्चों में यही होगी कि 100 से कम है तो normal healthy है अगर वह 140 100 से कम fasting है तो normal है 140 से कम random है तो normal है उनके अंदर भी pre-diabetes और diabetes की जो diagnostic criteria है वो बिल्कुल सेम है कि आपकी fasting blood sugar आपकी random blood sugar और आपका HbA1c उसी level पर fall करता है जो adult के level है और उसी पर ही उसी वही तरीका है diagnosis का कि हम levels check करते हैं दो readings लेते हैं यह आज ली है दिन कल लेते हैं दो consecutive readings होती है और उसको confirm किया जाता है HbA1c से और इसके साथ clinical correlation की जाती है अब हमारा सवाल है कि एक diabetic patient की blood sugar कितनी होनी चाहिए क्योंकि आप diabetic patient है आपके जायन में हमेशा यह सवाल होता है कि बॉक्साथ कितनी मेरी शुगर हो जानी चाहिए लेकि सबसे पहली बात तो यह है कि कस्टमाइज होता है हर patient हर age group के हवाले से हर condition के हवाले से हमारा target जो है एक आइडियली एक diabetic patient को complication से बचाने के लिए जितनी blood sugar होनी चाहिए इससे कम हो तो बहुत अच्छा है fasting blood sugar 130 से कम होनी चाहिए diabetic patient का target की बात कर रही हूँ fasting blood sugar आपकी 130 से नीचे होनी चाहिए random blood sugar यानि के खाने के 2 गंटे के बात की शगर आपकी 180 से कम होनी चाहिए और HbA1c आपका at least at least 7 से नीचे होना चाहिए यह आपका target होता है यह वो target है जो diabetes के patient को complication से बचाता है तो अगर आपकी diabetes control नहीं है तो आपके targets at least इतने होने चाहिए लेकिन अगर आप बहुत अर्ली स्टेज पर हम डॉक्टर पर विजट कर लेते हैं हमारे पास आ जाते हैं तो हमारा target आपके लिए healthy candidate जितना होता है और खासता है जो diabetic patient से उनका target क्या होना चाहिए तो अपना बहुत क्या लगिए और अगर इस दिल्सले में कोई भी सवाल है तो मुझे जरूर comment में post कीज़ेगा और हाँ तो मुबाइल आप्लिकेशन के तुर हमसे डायरेक्ट वीडियो कंसल्टेशन के जरीए राफ्ता करें नवाद क्या लखेगा द्वामया दखेगा लाफिस